जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं gk जीएस का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए दोस्तों, आज जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो सिटीज़ और कौन से नदी तट के किनारे वो सिटी है उनके बारे में, साथ ही वो सिटी कौन से देश में है, इन सब के बारे में हम लोग आज डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे पहला यहाँ पे शहर का नाम आता है बगदाद। तो देखिए बगदाद जो है वो इराक में है और कौन से नदी तट के किनारे है? तो टिग्रिस नदी तट के किनारे है आपका बगदाद। ठीक है, नेक्स्ट देखिए बर्लिन, इंपॉर्टेंट है इसीलिए याद करते चलिए या फिर अपनी नोटबुक में नोट डाउन करते चलिए। देखिए बर्लिन जो आपका है वो जर्मनी में है और कौन से नदी तट में? स्प्री, स्प्री नदी तट के किनारे बर्लिन है और किस देश में है? जर्मनी देश में है, बर्लिन जर्मनी देश। अगला क्वेश्चन देखिए पर्थ, ये पर्थ जो सिटी है आपका वो आपका ऑस्ट्रेलिया में है और कौन से नदी तट के किनारे है? स्वान नदी तट के किनारे, स्वान नदी, पर्थ जो है वो स्वान नदी तट के किनारे है। वार्सा, वार्सा जो है वो आपका पोलैंड में है। वार्सा कौन से देश में है? पोलैंड में। वार्सा सिटी कौन से देश में है? पोलैंड में। और कौन से नदी तट के किनारे है? तो वित्सुला, वित्सुला नदी तट के किनारे वार्सा है। रोम सिटी अगर देखा जाए तो ये रोम सिटी इटली में है और कौन से नदी तट के किनारे है? टाइबर, टाइबर नदी तट के किनारे है आपका रोम। कौन से देश में है? इटली देश में है। याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है, इटली देश, टाइबर नदी तट के किनारे रोम है। अगला देखिए लंदन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। लंदन जो है इंग्लैंड में है, कौन से नदी तट के किनारे है? तो टेम्स नदी तट के किनारे लंदन है, टेम्स नदी तट के किनारे टेम्स। पेरिस देखिए फ्रांस में है, पेरिस जो है सिटी कौन से देश में है? फ्रांस में है। और किस नदी तट के किनारे है? तो सीन नदी तट के किनारे पेरिस है, सीन नदी तट, सीन नदी तट के किनारे पेरिस है, याद करते चलिए। मॉस्को अगर देखा जाए तो मॉस्को कौन से देश में है? तो मॉस्को आपका रूस में है। मॉस्को जो है, मॉस्को सिटी कौन से, मॉस्को शहर जो है कौन से देश में? रूस में है। और किस नदी तट के किनारे है? तो मोस्कावा नदी तट के किनारे, मोस्कावा, मॉस्को जो है मोस्कावा नदी तट के किनारे है जो कि रूस देश में है। काहिरा अगर देखा जाए तो मिस्र में है, काहिरा मिस्र में है। और नील नदी तट के किनारे जो कि विश्व का सबसे लंबी नदी काउंट किया जाता है, नील नदी। और काहिरा जो है वो नील नदी तट के किनारे है, इस देश में है, मिस्र में। अंकारा देखा जाए, अंकारा सिटी ये आपका टर्की में है। अंकारा सिटी कहाँ पर है? टर्की में। और कौन से नदी तट के किनारे? तो किजिल नदी तट के किनारे, किजिल, याद रखिएगा नाम किजिल। अंकारा शहर जो है वो टर्की में है और किजिल नदी तट के किनारे, किजिल नदी तट। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट सिटी का नाम मॉन्ट्रियल। मॉन्ट्रियल सिटी जो है वो कहाँ पर है? कनाडा में। मॉन्ट्रियल सिटी कनाडा में है और कौन से नदी तट के किनारे है? तो सेंट लॉरेंस, सेंट लॉरेंस इसका राइट आंसर हो जाएगा, सेंट लॉरेंस। नेक्स्ट देखिए सिडनी। सिडनी जो है वो कहाँ पर है? ऑस्ट्रेलिया में है। सिडनी कहाँ पर है? ऑस्ट्रेलिया। कौन से नदी तट पर है? तो डार्लिंग नदी तट के किनारे सिडनी है, डार्लिंग नदी तट, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया देश में है और डार्लिंग नदी तट के किनारे है। नेक्स्ट देखिए वॉशिंगटन अगर देखा जाए तो वॉशिंगटन कौन से देश में है? अमेरिका में है। वॉशिंगटन सिटी जो है कौन से देश में है? अमेरिका में। और किस नदी तट में है? तो पोटोमेक नदी तट के किनारे आपका वॉशिंगटन है। पोटोमेक नदी तट के किनारे वॉशिंगटन है, जो कि अमेरिका देश में काउंट आता है, अमेरिका देश में। अगला क्वेश्चन देखिए टोक्यो। ये टोक्यो आपका जापान की राजधानी टोक्यो सिटी जो है जापान में है और कौन से नदी तट के किनारे है? तो अराकावा, अराकावा नदी तट के किनारे टोक्यो है। नाम याद रखिए, इसका नाम याद रखिएगा अराकावा, ठीक है। टोक्यो किस देश में है? जापान में है। और कौन से नदी तट के किनारे है? तो अराकावा इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए शंघाई सिटी, शंघाई सिटी आपका चीन में है। शंघाई सिटी कहाँ पर है? चीन में। और कौन से नदी तट के किनारे है? तो यांगटी सिक्यांग, ठीक है, यांगटी सिक्यांग नदी तट के किनारे शंघाई सिटी है। न्यूयॉर्क अगर देखा जाए तो न्यूयॉर्क जो है वो आपका अमेरिका देश में है। न्यूयॉर्क कहाँ पर है? अमेरिका देश में है। और किस नदी तट के किनारे है? तो हडसन, हडसन नदी तट के किनारे, हडसन नदी तट के किनारे है। नेक्स्ट देखिए बसरा, बसरा ये सिटी कहाँ पर है? बसरा सिटी इराक में है, ठीक है। इराक और ईरान में बहुत बच्चा कंफ्यूजन करता है। तो बसरा सिटी कहाँ पर है? इराक में है। और कौन से नदी तट के किनारे है? तो दजला फरात नदी तट के किनारे है। दजला फरात, दजला फरात इसका सही आंसर हो जाएगा। कौन से नदी तट के किनारे है? दजला फरात नदी तट के किनारे है बसरा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं ट्वेंटी सामान्य ज्ञान से रिलेटेड। जैसे कि देखिए पहला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने है कि मानव शरीर का वह अंग जिसमें हड्डियों की संख्या सर्वाधिक होती है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा हाथ का जो पंजा होता है, ठीक है ना, हाथ का जो पंजा होता है।
तो पंजा में सबसे ज़्यादा हड्डियाँ पाया जाता है। क्लियर है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, देखिए यहाँ पर दिया हुआ आपका अंगुलियों में, ठीक है, पंजाओं में, उंगलियों में सबसे अधिक हड्डियाँ पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भोजन पचने में सहायता होती है, तो भोजन पचने में क्या कौन सहायक होता है? तो एंजाइम। अगर बात किया जाए हमारे माउथ में, तो माउथ में टाइलिन नाम का एंजाइम पाया जाता है जो कि हमारे लार में पाया जाता है। स्टमक में देखा जाए तो स्टमक में पेप्सिन और रेनिन नाम का एंजाइम पाया जाता है। देखिए टाइलिन नाम का एंजाइम जो कि कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है, पेप्सिन और रेनिन जो कि प्रोटीन का पाचन करता है। और स्मॉल इंटेस्टाइन जो होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में फैट का पाचन होता है, जो कि दो एंजाइम काम करता है, एक जो कि बाइल जूस हो गया और दूसरा हो गया आपका आ, दूसरा हो गया पैंक्रिएटिक, ठीक है ना। ये दोनों को दोनों आपका जो कि भोजन को पचाने में, फैट को पाचन करने में मदद करता है। देखिए एंजाइम सॉरी एंजाइम की रचना होती है, तो एंजाइम की रचना किससे होती है? तो एमिनो एसिड से इसका राइट आंसर हो जाएगा। एंजाइम की रचना होता है एमिनो एसिड से। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सा है? तो यकृत इसका राइट आंसर हो जाएगा। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि, ठीक है ना, यकृत यानी कि लीवर। देखिए लीवर अगर ख़राब हो जाता है तो मनुष्य में बहुत सारे ऐसे दिक्कत आता है, जैसे कि मूत्र का बनना कम हो जाता है, ठीक है, उसमें फैट का पाचन नहीं हो पाता है क्योंकि यकृत ही है जो कि बाइल जूस का सेक्रेशन करता है। यकृत डैमेज होने से जो बच्चे होते हैं उसमें पीलिया नाम का जॉन्डिस बीमारी होता है, पीलिया रोग होता है, जो कि स्किन और आंखें येलो कलर का दिखाई देने लगता है। चलिए नेक्स्ट देखा जाए तो और अगर बात किया जाए यकृत के बारे में तो हमारे शरीर की सबसे बड़ी इंटरनल ऑर्गन है जो कि लगभग लगभग दो से लेकर के ढाई के जी के बीच होता है। सबसे बड़ी इंटरनल ऑर्गन के साथ साथ रीजनरेशन का पावर भी सबसे अधिक यकृत में ही होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, सूर्य उदय होते समय वह डूबते समय लाल क्यों दिखाई देता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रकीर्णन के कारण। एक्चुअल में क्या होता है कि सूर्य जो है वो डूबते समय, ये है आपका पृथ्वी, ठीक है, ये सन का अराइजिंग पॉइंट और एंडिंग पॉइंट, ठीक है ना, मतलब ये पूरब समझ लीजिए ईस्ट, और ये हो गया आपका वेस्ट। तो क्या होता है कि पृथ्वी और सूर्य जब वो राइजिंग पॉइंट होता है, मतलब उगने का टाइम होता है, उस समय सन और पृथ्वी के बीच का डिस्टेंस ज़्यादा होता है, और जब डूबने का टाइम भी होता है, ठीक है ना, उस समय भी सन और पृथ्वी के बीच का डिस्टेंस अधिक होता है, और ये डिस्टेंस सिर्फ रेड कलर ही कवर करता है। सन में सात कलर होता है जो कि विबग्योर करके हम लोग याद करते हैं, ठीक है।
तो सेवन कलर में से सिर्फ रेड कलर ही हमारे पृथ्वी तक पहुंच पाता है। बाद बाकी कलर जो होता है ना वो स्प्रेड होकर के रास्ते में ही ख़त्म हो जाता है। और जो कलर हमारी पृथ्वी तक पहुंचता है हम उस वस्तु को उसी कलर में देखते हैं। तो रेड कलर हमारी पृथ्वी तक पहुंचता है, इसीलिए सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य जो होता है लाल कलर का दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन देखिए, घरों में विद्युत विद्युत संयंत्र जोड़े जाते हैं। घरों में जितने भी संयंत्र है यानी कि जो इंस्ट्रूमेंट है, जैसे पंखा हो गया, फ्रिज हो गया, कूलर हो गया, एसी वगैरह हो गया, टीवी वगैरह हो गया, इन सबको किस क्रम में जोड़ते हैं? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पैरेलल क्रम, है ना, समांतर श्रेणी में जोड़ा जाता है। समांतर श्रेणी का मतलब हो गया कुछ इस प्रकार से, ठीक है, कुछ इस प्रकार से जोड़ा जाता है। ऐसे में क्या होता है, समांतर क्रम में जोड़ने से फ़ायदा ये होता है कि इसमें बिजली का खपत भी कम होता है, तो बिजली का बिल भी कम आएगा। उसके बाद बाय चांस अगर कोई एक इंस्ट्रूमेंट ख़राब हो गया तो बाद बाकी से बिजली जो है ना बाईपास होकर के दूसरे छोर तक आसानी से पहुंच जाता है, ठीक है ना। और क्या होता है कि सीरीज क्रम में अगर जोड़ा जाता किसी भी वस्तु को, तो क्या होता है कि अगर बाय चांस कोई एक इंस्ट्रूमेंट ख़राब हो गया तो यहीं पर बिजली रुक जाएगा, बाद बाकी ये जलेगा ही नहीं। दूसरा बात है कि अगर श्रेणी क्रम में अगर जोड़ा जाता किसी भी इंस्ट्रूमेंट को, इसमें बिजली का खपत कम से कम पाँच से छः गुना ज़्यादा लगता है। अगर इसमें खर्चा दस रुपया है तो इसमें खर्चा कम से कम पचास से सौ रुपया आपका लगता है। तो इस प्रकार से समांतर क्रम में जोड़ने से क्या होता है, पहला बात है कि बिजली का खपत कम पड़ता है, दूसरा बात है कि इंस्ट्रूमेंट खराब होने पर भी पूरा घर का लाइट बंद नहीं होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, लोहे में जंग लगता है एक रसायन रासायनिक क्रिया, ठीक है ना। लोहे में जंग लगना एक प्रकार का क्या रासायनिक क्रिया होता है, ठीक है। रासायनिक प्रक्रिया या रासायनिक क्रिया उनको कहा जाता है जिनको हम वापस उनके ओरिजिनल स्टेट में रिकवर नहीं कर सकते हैं, ठीक है। जैसे भोजन का पचना, ठीक है, भोजन का पचना भी एक प्रकार का रासायनिक क्रिया है, रासायनिक अभिक्रिया है, क्योंकि भोजन जो पच जाता है उनको वापस से भात दाल में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं। उसी प्रकार से जो जंग लग गया उस जंग लगे लोहे को वापस से उसके ओरिजिनल कंडीशन में नहीं ला सकते, बस उसको रबिंग करके उसके लेयर को हटाना पड़ता है, तभी जा कर के उनका इंटरनल लेयर दिखाई देता है, ठीक है। बट जो जो जंग लग गया है उनको हम रिकवर नहीं कर पाते हैं, ठीक है, इसीलिए इसको हम बोलेंगे रासायनिक क्रिया। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है कि पश्चिम बंगाल में किस फसल का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। पश्चिम बंगाल में किस फसल का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है? तो धान इसका राइट आंसर है। उत्तर प्रदेश में किस फसल का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है? तो उत्तर प्रदेश में देखा जाए तो गेहूं इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए पश्चिम बंगाल में धान हो गया और उत्तर प्रदेश में यूपी में देखा जाए तो गेहूं। उत्तर प्रदेश में निम्न में से किस फसल का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है? तो उत्तर प्रदेश में देखा जाए तो गेहूं हो गया और फिर गन्ना, ठीक है, गेहूं और गन्ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्राकृतिक चयन के सिद्धांत का प्रतिपादन का नाम क्या है? तो प्राकृतिक चयन ये सिद्धांत दिया था चार्ल्स डार्विन के जरिए, ठीक है। इन्होंने पंछियों पर और अपने एक्सपेरिमेंट किए थे और पंछियों का जो मुख है, जो चोंच है, ठीक है, उन चोंच पर इन्होंने बहुत बड़ा बदलाव देखा था और इन बदलाव के कारण ही उन्होंने बताया कि जिस प्रकार से पंछी के चोंच में बहुत सारे ऐसे बदलाव हो, हो करके, ठीक है ना, एक नए प्रजाति का निर्माण होता है, वो भी लाखों करोड़ों साल के बाद, ठीक है ना। इन, इनका ये सिद्धांत था कि बहुत साल के बाद कुछ ऐसा होता है जिससे कि धीरे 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 करके वंशजों में, प्राणियों के जो वंशज होता है उसमें चेंजेस होता है और एक टाइम ऐसा होता है कि पूरा वंशज ही चेंज हो जाता है। जैसे कि मनुष्य, ठीक है ना, मनुष्य बना कैसे? सबसे पहले पृथ्वी में ना सिंगल सेल एनिमल आया होगा, है ना, सिंगल सेल एनिमल बना होगा, आया नहीं होगा, और उसके बाद धीरे धीरे वही सेल मल्टीपल होकर के प्रोकैरियोटिक फिर यूकेरियोटिक बना होगा और यूकेरियोटिक के बाद फिर जलीय जीव, फिर स्थलीय जीव और फिर धीरे धीरे लाखों करोड़ों वर्षों के बाद मनुष्य का उत्पत्ति हुआ। तो चार्ल्स डार्विन का यही कहना था कि ऐसे लोग जो इस इन्वायरमेंट के लिए सूटेबल है वो इस वो इस इन्वायरमेंट में जीवित रह पाया और ऐसा जानवर जो ये इन्वायरमेंट नहीं झेल पाया, जिनके लिए इन्वायरमेंट सूटेबल नहीं था, वो धीरे धीरे करके विलुप्त होते गया। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखिए, अनुवांशिक, तो अनुवांशिक संबंधी प्रयोग के लिए मेंडल ने किस पौधे का चुनाव किया? तो मेंडल ने मटर पौधे का चुनाव किया था। बात अगर करते हैं मटर पौधे का चुनाव क्यों किया, तो पहला रीजन है कि मटर आसानी से आसानी से क्या होता है, मार्केट में मिल जाता है, ठीक है ना। दूसरा बात अगर देखा जाए तो मटर का उन्होंने उपयोग इसीलिए किया, मटर का उन्होंने चुनाव इसीलिए किया था क्योंकि उनका फूल में वैरायटी मिला था, ठीक है। एक तो आपका वाइट और दूसरा पर्पल कलर, ठीक है ना। दो कलर में आ, मट, आ, मटर का फूल उपलब्ध था। दूसरा है मटर का जो फूल है वो बड़ा भी साइज में बड़ा होता है, तो जिसके कारण एक्सपेरिमेंट करने में भी आसानी होता था, तो जिसके कारण इन्होंने मटर को चुना, ठीक है ना, एक पुष्प का पुष्प का आकृति को लेकर के। दूसरा है कि मटर का जो पोट होता है, कि जो फली होता है, उसमें भी वैरायटी उनको देखने को मिला। इस प्रकार से एक सिकुड़ा हुआ और एक फूला हुआ, ठीक है। मटर को भी उन्होंने वैरायटी देखा, कलर में देखा जाए तो येलो कलर और ग्रीन कलर, ठीक है। और फिर दूसरा है रिंकल भी मिला उन लोग को और राउंड भी मिला, ठीक है ना। रिंकल का मतलब सिकुड़ा हुआ मटर और गोल मटर भी मिला। इतना सारा वैरायटीज़ के कारण इन्होंने मटर के पौधे को चुना। दूसरा है कि इनका लाइफ पीरियड जो है ना तीन से चार महीने तक था। एक साल में तीन से चार बार आसानी से फसल करके उन पर एक्सपेरिमेंट कर सकता था। इन सब बातों के कारण ही मटर का, मटर को चुना मेंडल ने, ठीक है, अपने एक्सपेरिमेंट करने के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, मेंढक किस वर्ग के जंतु है? तो देखिए मेंढक एक ऐसा प्राणी है जो स्थल में भी रह सकता है और फिर जल में भी रह सकता है। तो जल स्थलचर का मतलब होता है एम्फीबिया, क्लियर है। अगर वो जल में रहता है तो स्किन से सांस लेता है, स्थल में रहता है तो फिर लंग्स के द्वारा सांस लेता है। अगला क्वेश्चन देखिए कि आधुनिक मानव को जंतुओं के किस वर्ग में रखा गया है? तो प्राइमेट्स इसका राइट answer होगा, प्राइमेट्स वर्ग में रखा गया है। कोशिकाओं के समूह, ठीक है, ग्रुप ऑफ सेल को क्या कहा जाता है? तो देखिए ग्रुप ऑफ सेल को टिश्यू कहा जाता है, जो एक जैसे कार्य करे। ऊतक किसको कहेंगे? कोशिकाओं का ऐसा समूह जो एक जैसा वर्क करे उनको कहेंगे टिश्यू, ठीक है। तो कोशिकाओं के समूह को क्या कहा जाता है? ऊतक कहा जाता है। और ऊतकों के समूह को क्या कहा जाता है? ऑर्गेन कहा जाता है, ऑर्गेन्स। और ऑर्गेन्स के समूह को क्या कहेंगे? तो ऑर्गेन सिस्टम। और ऑर्गेन सिस्टम के समूह को क्या कहेंगे? बॉडी कहेंगे। क्लियर है। ऑर्गेन सिस्टम के समूह को क्या कहेंगे? बॉडी। तो कोशिका से ऊतक बनता है, ऊतक से ऊतक तंत्र बोल सकते हैं, यानी कि ऑर्गेन बोल सकते हैं, ऑर्गेन से ऑर्गेन सिस्टम बोल सकते हैं, ऑर्गेन सिस्टम से बॉडी का निर्माण होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि शरीर में, मानव शरीर में आयोडीन की कमी से उत्पन्न होने वाला रोग, इसका राइट answer हो जाएगा घेंघा रोग। एक्चुअल में क्या है कि हमारे गर्दन में तितली नुमा एक ग्लैंड पाया जाता है जिसका नाम है थायराइड ग्लैंड।
और थायराइड ग्लैंड में टी थ्री और टी फोर हार्मोन कंट्रोल होता है। दूसरा है कि आयोडीन लेवल को भी कंट्रोल किया जाता है। अगर आयोडीन लेवल डिसबैलेंस हो गया तो ये सूज जाता है, जिसके कारण घेंघा रोग होता है। क्लियर है। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो देखिए हमारे कान के मध्य भागों में पाया जाता है स्टेपिस या स्टेप्स, ठीक है ना, जो कि सबसे छोटी हड्डी कहलाता है। सबसे बड़ी हड्डी देखा जाए तो जांघ का फीमर। क्लियर है। विटामिन की खोज किन्होंने किया था? तो फंक नाम का वैज्ञानिक। विटामिन कितने होते हैं? ए हो गया, बी हो गया, सी, डी, ई, ठीक है, और फिर के। इसमें से इसमें से अगर देखा जाए तो के, ई, डी और ए ये आपका फैट सोल्यूबल विटामिन है, और बी और सी विटामिन जो है ना ये वाटर सोल्यूबल विटामिन है, यानी कि विटामिन बी और विटामिन सी पानी में घुल जाता है, ठीक है, और के, ई, डी, ए विटामिन जो है वो फैट में घुलने वाला विटामिन है। अगला क्वेश्चन देखिए, जीनोम चित्र का संबंध है आपका मस्तिष्क के चित्रण से। जीनोम चित्र जो है किनसे संबंधित है? मस्तिष्क का, मस्तिष्क के चित्रण से। अगला क्वेश्चन देखिए, लास्ट क्वेश्चन आज का कि एडवर्ड जेनर द्वारा विकसित टीके का संबंध किस बीमारी से है? तो एडवर्ड जेनर ने टीके की खोज किया था, ठीक है, एडवर्ड जेनर ने टीके की खोज किया था। दोस्तों वीडियो अच्छे लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास। Thank you.